नमस्कार अम्मा के थाली में आपका स्वागत है आज हम बनाएँगे गेहु के आंटे के रेसिपी आज हम गेहु के आइसी रेसिपी बनाएंगे यह बनाने हम ज्यादा समय नहीं लगता है आप इसे सुबध साम के नासे में बना कर खा सकते हैं खाने हम बहुत किजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब की जिए और हमारे वीडियो को सब安排 देखने के लिए पेल लाइकन के बटन दुद मैं को नाय चलिए हम शुरू करते हैं कि और ल यंद्री हम देने लिए आटे के घोल बनाने के लिए रेशीपी बनाने के लिए आप बेद हाया है अब इसी भरतन दाल देते हैं अब इसी में हम दही डाल देते हैं अब इसी में थोड़ा-थोड़ा पानी डाल कर इसका गोल बना लेते हैं इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे जिससे गोल पतले नहों हम इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे जिससे हमारे आटे और दही अच्छी तरीके से मिल जाएं जिससे हमारा घोल अच्छा बनेगा हमने आटे और दही का घोल अच्छी तरीके से बना लिया है अब इसमें हम बारिक कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं बारिक कटा हुआ हरा धनिय डाल देते हैं बारिक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं बारिक कटी हुई हरी मिर्च चाट मसाला हल्दी पाउडर और नमक को स्वात के अंसर डाल देते हैं हर इसीमें थोड़ा-पानी आउट डाल कर अच्छी तरीके से मिला लेते हैं हम इसको अच्छी तरीके सी मिला लेते हैं जिससे हमारे सामख्री फोल में अच्छी तरीके सी मिल जाएं इस सारे समान को हमने अच्छी तरीके से मिला लिया है यह हमने अच्छी तरीके से घोल बना कर तयार कर लिया है बहुत पतलक घोल हमने नहीं बनाया है अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढख देते हैं जिससे हमारे घोल अच्छी तरीके से खिल जाएं यह हमारे 10 मिनट हो चुके ह हमारा घूल अच्छी तरीकेस खेल कर तैयार हो चुका है अा debugging ड़ी यह कुछ हमने एक तवा लिया है ह। और हम तवा को हल्का गरम करेंगे, तवा पर हमने पहले से एक चमज तेल लगा दिया है, तवा हमारा गरम हो चुका है, हम गईस को धीम कर देते हैं, अब इस पर हम आधा चमज तेल आउर लगा देते हैं, अब इसी पर हम आटे के घोल चमज से डाल कर धीरे धीर फैलाएंगे, हम इसको चमज से धीरे धीर अच्छी तरीके से फैलाएंगे, हम इसको चारो तरफ से एक लेयर में फैलाएंगे, हमने घोल को अच्छी तरीके से फैला दिया है, अब हम इसको धीमी आच पर धीर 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 पकाएंगे, यह हमारा घोल धीर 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 पकने लगा है, उपर से इसका कलर धीर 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 बदल रहा है, और धीर धीर नीचे से पकने लगा है, अब इसको हम पलट देते हैं, पढ़ेंगे हं में इसको दूमस्याज पर ही पकायें और फंटे से हम इसको दबाते रहेंगे जिससे कहरे से कच्चेपन ना जिससे हमारा गोह अच्छी तरी के जाये अब वह शुणो Почему अब मिसको एक बार फिर पलट देते उस तरफ अब इसको धीमी याज पर एक मिनिट के लिए और पका लेते हैं यह हमारा गेहूं के रेसिपी बनकर तयार हो चुका है इसको हम प्लेट में निगाल लेते हैं इस तरीके से हमने गेहूं के आटेक रेसिपी बनाया है अब हम इसी तरीके से दूसरा वाला बना लेते हैं अब तवेफ हम थोड़ा स्टेल और लगा देते हैं उसी तरीके से हम फिर चम्मा से घोल डाल कर फिलाएंगे यह वाला हमारा उस तरफ पक चुका है अब इसको भी हम पलड देते हैं और इसको भी हम 2-3 मिन तक पका लेते हैं यह दूसरा वाला भी हमारा पक चुका है इसको भी इस प्लेट में निकाल लेते हैं उसी तरीके से हमने तिसरा वाला भी बना लिया है यह तिसरा वाला भी हमारा बनकर तयार हो चुका है अब हम गह इसको बंग कर देते हैं और इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं हमने गहों के आटे कर रेशीपी बना कर तयार कर लिया है hai यह आप देख सकते हैं दो कप गहों के आटे में 10 शे 12 मिन्स की नास्था बना कर निकाल लेते हैं अब इसको इस तरीके से लपेट कर रोल कर देते हैं, इस तरीके से इसको रोल कर देते हैं, अब इसको हम चाकू से दोभागों काट देते हैं, इसी तरीके से आप भी इसे अपने घर पर सुबसाम के नास्ते में बना कर खा सकते हैं, इसे आप ओशे भी खा सकते हैं, चटनिक करना ना भूलें